हेलो वन आज हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश समसामयिक साप्ताहिक विशेषांक सीरीज़ में पिछले 13 से 19 अक्टूबर के मध्य उत्तर प्रदेश में घटित प्रमुख घटनाक्रमों के बारे में चर्चा करेंगे। इसमें उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा कुछ प्रमुख आयोजनों के बारे में चर्चा करेंगे, साथ ही साथ यहाँ पर कुछ प्रमुख तथ्यों के बारे में भी जानकारी लेंगे। सरकार के द्वारा कुछ प्रमुख योजनाओं के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो चलिए आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं आज हम उनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो आप सभी यहाँ पे इन टॉपिक्स को ध्यान से पढ़ें और समझ लें, क्योंकि आने वाले परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर आज का एक पहला टॉपिक लेंगे, सामूहिक मिनी ग्रीन ट्यूबवेल योजना के बारे में समझ लेते हैं। देखिए, यह जो योजना है इसके माध्यम से सौर ऊर्जा को बढ़ावा दिया जाएगा और सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने को लेकर वर्ष 2020-21 से एक योजना लाई गई, एक कार्यक्रम प्रस्तुत करना है जिसमें निजी लघु सिंचाई कार्यक्रम कहा गया है। इसी योजना के तहत यहाँ पर सामूहिक मिनी ग्रीन ट्यूबवेल योजना को प्रारंभ किया गया है। यह योजना जो है 2019-20 से इसे प्रस्तावित किया गया है, इसे लागू करने के बारे में इसे प्रस्तावित किया जा रहा है। इस योजना के अंतर्गत जो प्रमुख इंपॉर्टेंट जो काम किया जाएगा वो ये है कि लघु एवं सीमांत श्रेणी के न्यूनतम 10 कृषकों के समूह को, समूह के लिए सौर ऊर्जा संचालित नलकूप का निर्माण कराया जाएगा। क्योंकि छोटे किसानों के पास बहुत ज़्यादा धनराशि होती नहीं है, तो उसको वहाँ पर उन किसानों को अपनी कृषि फसलों के लिए सिंचाई की व्यवस्था को संचालित करने के लिए भारत सरकार के द्वारा ये प्रयास किए जा रहे हैं। सॉरी, उत्तर प्रदेश सरकार के यहाँ पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि यहाँ पर जो वित्तीय जो सुविधाएँ हैं, यहाँ पर केंद्र, राज्य और कृषक समाज के सामूहिक वित्त पोषण के माध्यम से इस योजना के लिए वित्तीय मदद जो होती है मुहैया कराई जाएगी, जिसमें जो सबसे बड़ा हिस्सा रहेगा वो राज्य सरकार का है, उसके बाद केंद्र सरकार का, और सबसे जो छोटा हिस्सा होगा यहाँ पे कृषक समाज का होगा। इसके अतिरिक्त अगर हम देखें तो यह योजना जो होती है एक पायलट प्रोजेक्ट के तहत लेकर प्रारंभ की गई है। पायलट प्रोजेक्ट के तहत इसे एक वर्ष के लिए यह योजना प्रारंभ की गई है और यदि यह योजना सफल होती है तो इसे आगे अगले वर्षों में एक्सटेंड कर दिया जाएगा। साथ ही एक चीज़ और ध्यान रखना है कि इस योजना के अंतर्गत बड़े जनपदों में 10 व छोटे जनपदों में 5 सामूहिक नलकूपों के निर्माण की यहाँ पर इस योजना में व्यवस्था की जाएगी। तो यहाँ पर हमने एक योजना के बारे में देख लिया। दूसरा यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है आज के समय में, ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे। वर्तमान समय में आज कोविड 19 के दौर में हर कोई व्यक्ति कहीं से आते जाते समय ऑफिस या घर में भी किसी भी प्रकार के सामानों को लेते समय आप हैंड वॉश कर रहे हैं, तो यहाँ पर यह जानना जरूरी है। देखिए, 15 अक्टूबर को यहाँ पर ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे मनाया गया और इसी अवसर पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने हाथ धोना रोक कोरोना, तो हाथ धोना रोक कोरोना नामक एक अभियान को यहाँ पर शुभारंभ किया है। तो इसको ध्यान रखिएगा, हाथ धोना रोक कोरोना का ये जो अभियान है किसके द्वारा प्रारंभ किया, किस राज्य के द्वारा प्रारंभ किया गया है, तो वो और किस अवसर पर। दूसरा यहाँ पर हाथ धोना रोक कोरोना जैसे अभियान की आवश्यकता क्यों है, तो कोविड 19 के प्रसार को रोकने हेतु, स्वस्थ व आरोग्यपूर्ण जीवन के लिए हेतु यहाँ पर हाथ धोना बहुत महत्वपूर्ण है।
इसके बाद एक और टॉपिक है जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्रो एंड फूड टेक सप्ताह। 16 से 22 अक्टूबर 2020 को वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर भारतीय उद्योग परिसंघ द्वारा चौदहवें संस्करण का यहाँ पर आयोजन किया गया। यह भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और कृषि सप्ताह है। इसमें कंट्री वीक, इंटरनेशनल एग्री मंत्रियों के राउंड टेबल, समवर्ती प्रदर्शनी show, business to business, business to government बैठकें, थीमेटिक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस, हैकाथॉन और प्रशिक्षण सत्र इस सप्ताह में आयोजित किया जाएंगे इस आयोजन के दौरान। साथ ही यहाँ पर विभिन्न मंचों पर विभिन्न प्रकार के क्रियाकलापों और वार्तालाप को संयोजित करने के लिए कई व्यावसायिक मंच, व्यावसायिक स्तर पर मंच प्रदान किए गए हैं, जैसा कि एक प्रदर्शन मंच इसमें उपलब्ध होगा इस सप्ताह में, इसी एग्रो एंड फूड टेक मंच में, जिसमें कृषि व खाद्य क्षेत्र के नए उपकरणों, प्रौद्योगिकी, प्रक्रियाओं, अनुसंधान पर आभासीय प्रदर्शन को प्रस्तुत किया जाएगा। दूसरा है सहभागिता मंच, जिसमें हम भारतीय संघीय नीति निर्माताओं से जुड़ने हेतु यह मंच उपलब्ध होगा। तीसरा है भागीदारी मंच, जिसमें भारत सरकार व निजी क्षेत्र की कंपनियों के साथ वार्तालाप होगी। और चौथा है ज्ञान प्रसार मंच, जिसके अंतर्गत सर्वोत्तम प्रथाओं को साझा करने के लिए यह मंच आयोजित होंगे। इस तरीके से इस सप्ताह के जो प्रमुख कार्यक्रम हैं, जो प्रमुख कार्य क्षेत्र हैं, जिसके माध्यम से एग्रो फूड टेक ये परियोजना, ये वीक मनाया जा रहा है, उसके अंतर्गत किन क्षेत्रों को ज़्यादा प्रमुखता दी गई है, तो यहाँ पर देखें तो इस सप्ताह के प्रमुख कार्य क्षेत्र कृषि, खाद्य प्रसंस्करण, बागवानी, डेयरी, मत्स्य पालन, मुर्गी पालन, सेरीकल्चर, फूलों की खेती, कृषि वित्त, कृषि मशीनरी, औजार, जल, चीनी, नई प्रौद्योगिकियां, स्टार्टअप, राज्य व अंतर्राष्ट्रीय मंडप इत्यादि यहाँ पर प्रमुख कार्य क्षेत्र हैं। इसके अतिरिक्त इस आयोजन के द्वारा द्विपक्षीय कृषि व्यापार संबंधों को मजबूत करने और अर्थव्यवस्था के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सप्ताह रहेगा, क्योंकि इसके माध्यम से काफ़ी सारी चीज़ें नए डेवलप, नए स्तर पर डेवलप होंगी। इसी, इसी आयोजन के संदर्भ में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने संबोधन किया, वार्तालाप किया वहां पर इस सप्ताह भारतीय उद्योग परिसंघ के साथ, और उन्होंने उत्तर प्रदेश से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों को भी इसी संबोधन में उल्लेखित किया, तो उनके बारे में देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़ उन्होंने ये बताया कि उत्तर प्रदेश मंडी अधिनियम में संशोधन करने वाला उत्तर प्रदेश अग्रणी राज्य है, जो सबसे पहले वहां पर उत्तर प्रदेश मंडी अधिनियम में संशोधन करने वाला राज्य बना है। साथ ही इसके अंतर्गत उन्होंने कहा, इस संशोधन के अंतर्गत 4000 मीट्रिक टन भंडारण क्षमता वाले लाइसेंसधारी शीतगृह और 10 टन प्रतिदिन प्रसंस्करण वाले खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों को मंडी उपस्थल घोषित कर दिया गया है, जहां पर व्यापारिक प्रक्रियाओं को संचालित किया जा सकता है। इसके अतिरिक्त 45 कृषि उत्पादों को मंडी शुल्क से मुक्त भी किया गया है। साथ ही पूर्वी उत्तर प्रदेश के 11 जनपद काला नमक नामक चावल के लिए जीआई सूची में भी दर्ज हैं। तो ये कुछ प्रमुख एस्पेक्ट हैं जो कि आपने यहाँ पर देखने को मिला।
इसके बाद आते हैं एक और पॉलिसी के बारे में, मक्का क्रय नीति यहाँ पर घोषित की गई है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। मंत्रिपरिषद ने खरीफ विपणन वर्ष 2020-21 में मूल्य समर्थन योजना के अंतर्गत स्वीकृति प्रदान की गई है। मक्का का न्यूनतम समर्थन मूल्य अठारह रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है, इसको ध्यान रखिएगा। साथ ही यहाँ पर मक्का खरीद जो होती है वो खाद्य विभाग की विपणन शाखा के द्वारा सुनिश्चित की जाएगी, अर्थात जो मक्का खरीद की प्रक्रिया जो संपादित होगी विपणन शाखा के द्वारा। और कृषक का ऑनलाइन इसके लिए पंजीयन किया जाएगा, जिन किसानों से सरकार खरीदेगी और उनको जो पेमेंट की जाएगी वो तो या तो आरटीजीएस या पीएमएफएस के माध्यम से किया जाएगा, चेक इत्यादि के माध्यम से भुगतान नहीं किया जाएगा, उसे मान्य नहीं है। अगले एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है मिशन शक्ति के बारे में। मिशन शक्ति जनपद बलरामपुर से प्रारंभ किया गया और इसे तीन चरणों में यहाँ पर इसका संचालन होगा। पहले चरण को यहाँ पर उन्होंने जागरूकता अभियान नाम दिया है, दूसरे चरण को मिशन शक्ति और तीसरे चरण को ऑपरेशन दुराचारी नाम दिया है। इसके अंतर्गत यहाँ पर ये प्रारंभ जो इसे प्रारंभ किया गया है शारदीय नवरात्रि से इसे चैत्र नवरात्रि तक यहाँ पर चलाया जाएगा, क्योंकि नवरात्रि एक शक्ति का प्रतीक है, महिला शक्ति का प्रतीक है, इसलिए यहाँ पर इसे प्रारंभ किया गया है। मिशन शक्ति जो है किस संदर्भ में प्रारंभ किया गया उसको भी समझ लीजिए। महिलाओं एवं बालिकाओं की सुरक्षा, सम्मान व स्वावलंबन बढ़ाने के अभियान को ही यहाँ पर मिशन शक्ति नाम दिया गया है। साथ ही इस अभियान के अंतर्गत महिला अपराध से संबंधित मामलों में त्वरित कार्यवाही की जाएगी तथा समय सीमा के भीतर, तय समय सीमा के भीतर जांच पूरी करके दोषियों को कड़ी सजा दिलाई जाएगी। महिलाओं को एक समुचित व्यवस्था, उसके स्वावलंबन और उनकी सहायता करने के लिए प्रदेश में 1535 थानों तथा 350 तहसीलों में एक महिला डेस्क भी यहां पर स्थापित किए जाएंगे, जहां महिला संबंधित मामलों को वहां पर बता सकती हैं और वहां पर उन मामलों को त्वरित गति से आगे बढ़ाया जाएगा। इसके अतिरिक्त महिलाओं को स्वावलंबित बनाने हेतु यहाँ पर विभिन्न सरकार के सरकारी जो नौकरियां वहाँ प्रोवाइड की जा रही हैं उसमें भी महिलाओं की जो उपस्थिति है उसमें भी वृद्धि देखी गई है। जैसे कि इकतीस हज़ार दो सौ सत्ताईस सहायक अध्यापकों में तैंतीस प्रतिशत से अधिक महिलाओं को यहाँ पर नियुक्त किया गया। इसके अतिरिक्त एक लाख सैंतीस हज़ार पुलिस भर्तियों में बीस प्रतिशत से अधिक महिलाओं को यहाँ पर नियुक्ति की गई है। साथ ही यहाँ पर नौकरी के अतिरिक्त महिलाओं के स्वावलंबन कार्यों को भी यहाँ पर प्राथमिकता मिशन शक्ति के अंतर्गत की जाएगी। और एक यहाँ पर वक्तव्य भी दिया गया मुख्यमंत्री जी के द्वारा। उन्होंने कहा कि बदलते दौर में गांव की बेटी सबकी बेटी के भाव यहाँ पर जगाने की आवश्यकता है। तो ये एक कुछ प्रमुख एस्पेक्ट है मिशन शक्ति। आप जानते हैं, समझते हैं कि बलरामपुर में एक यहाँ पर बड़ा मामला हुआ था जिसमें यहाँ पर एक महिला, एक बच्चे का यहाँ पर गैंग रेप वाले मामले हुए थे और उसके बाद उसकी हत्या कर दी गई थी। तो वहाँ पर उस घटना के पश्चात काफ़ी यहाँ पर प्रशासन पर एक दबाव पड़ा और उस दबाव के कारण ही यहाँ पर मिशन शक्ति यहाँ पर प्रोग्राम प्रारंभ किया गया है, जहाँ पर महिलाओं की सुरक्षा को प्राथमिकता देने के प्रयास किए गए हैं। इसके अतिरिक्त आइए बात करते हैं एक और बहुत ही महत्वपूर्ण उत्पाद मेले को, यहाँ पर एक जिला के उत्पाद मेला 2020 के बारे में समझते हैं।
देखिए 19 से 23 अक्टूबर के मध्य ओडीओपी अर्थात one district one product virtual मेला का शुभारंभ किया गया। इस माध्यम से प्रदेश के हस्तशिल्पियों, कारीगरों, उद्यमियों एवं निर्यातकों के लिए उत्पादों की ब्रांडिंग, मार्केटिंग एवं विक्रय की प्रक्रिया को आसान बनाया जाएगा। साथ ही प्रदेश के परंपरागत उत्पादों को राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक पहुँचाने में मदद करेगा। जनपद के विशिष्ट व परंपरागत उत्पादों व रोजगार की व्यापक संभावनाओं को कोविड 19 के दौर में यह तेजी से आगे बढ़ाएगा। इसके अतिरिक्त अगर हम देखें तो संपूर्ण भारतवर्ष में यह पहले बार प्रथम अवसर है ये, जहाँ पर ओडीओपी अर्थात वन जिला वन उत्पाद की प्रक्रिया को पूरे भारतवर्ष में मनाया जा रहा है। जैसा कि आपको पता है, एक जिला एक उत्पाद उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई योजना है, जिसे इस वर्ष 2020 में पूरे देश में यहाँ पर आयोजित किया गया है। साथ ही इसमें 35 देशों के 1000 क्रेता इस मेले में पंजीकृत यहाँ पर हैं और इस मेले का सबसे इंपॉर्टेंट जो रोल ये है, वहाँ पर एमएसएमई सेक्टर के लिए अति महत्वपूर्ण है। ज़रूरतमंद ज़रूरतमंद वर्गों के जीवन का स्तर को उन्नयन करने हेतु, आर्थिक समृद्धि में सहायता हेतु यह बहुत ही यहाँ पर इंपॉर्टेंट मेले के तौर पर हम इसे देख सकते हैं। इसके अतिरिक्त राज्य सरकार के द्वारा उद्यमियों, निवेशकों, हस्तशिल्पियों को हर संभव मदद का भी यहाँ पर आश्वासन दिया गया है, ताकि यूपी में आकर वो ज़्यादा से ज़्यादा निवेशिक अवसर उपलब्ध कराएँ और साथ ही हस्तशिल्पी जो आते हैं वह यहाँ पर आकर कार्यों को प्रारंभ करें। लास्ट आज का जो टॉपिक है, भारतीय पर्यटन सांख्यिकी 2020 के आंकड़े आए हैं और इस आंकड़े में कुछ यहाँ पर उत्तर प्रदेश से संबंधित इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट भी देखने को मिले। सबसे पहली चीज कि भारतीय पर्यटकों के आगमन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश इस बार प्रथम स्थान पर रहा। देखिए, पर्यटक दोनों तरीके के होते हैं, एक तो भारतीय होता है और एक विदेशी होता है। तो भारतीय पर्यटकों के लिहाज से यहाँ पर उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है, जो कि भारतीय पर्यटक सांख्यिकी का जो डाटा कहता है। पिछले साल के देखें तो 2019 में यूपी दूसरे स्थान पर था। लेकिन यदि हम विदेशी पर्यटकों के लिहाज से देखें तो विदेशी पर्यटकों की संख्या के आधार पर उत्तर प्रदेश का स्थान तीसरा रहा है। भारतीय पर्यटकों के लिहाज से पहला है और विदेशी पर्यटकों के लिहाज से तीसरा स्थान है। दूसरी चीज़, यहाँ पर इतनी बड़ी संख्या में उत्तर प्रदेश में जो पर्यटक आ रहे हैं उसका कारण क्या है? तो भारत यहाँ पर अगर हम देखें तो उत्तर प्रदेश में कई सारे पर्यटन परिपथ हाल फिलहाल में विकसित किए गए, जैसे कि Ramayan circuit, Brij circuit, Mahabharat circuit, Shaktipeeth circuit, आध्यात्मिक सर्किट, जैन सर्किट और बौद्ध सर्किट। इसके अतिरिक्त इन परिपथों को विकसित करने के साथ ही साथ पर्यटन स्थलों का नवीनीकरण, सौंदर्यीकरण किया गया। साथ ही विभिन्न पर्वों, महोत्सवों एवं मेलों का आयोजन व प्रचार प्रसार भी यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण रहा, जिस स्तर से यहाँ पे सरकार के द्वारा भारत और वैश्विक स्तर पर इसका प्रचार प्रसार किया गया। इसके अतिरिक्त अगर हम उत्तर प्रदेश को देखें तो यहाँ पर काफ़ी विविधतापूर्ण आपके पर्यटन स्थल हैं, जिसमें आप धार्मिक, सांस्कृतिक, ऐतिहासिक, प्राकृतिक, वन्यजीव से जुड़े विविधतापूर्ण पर्यटन स्थल जो होते हैं उसके कारण भी उत्तर प्रदेश में काफ़ी बड़ी संख्या में पर्यटन आपको देखने को मिला। तो आज के इस साप्ताहिक विशेषांक में इतना ही। आज हमने कुछ इंपॉर्टेंट पहलुओं को देखा। आई होप आपको सेशन पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो सीरीज में नेक्स्ट वीक में मिलेंगे और वहां पर कुछ अन्य महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.